अध्याय दो, वर्ण विचार, Phonology, वर्ण, लेटर। निम्नलिखित शब्दों को ध्यानपूर्वक पढ़िए तथा समझिए। कंगारू, क जमा अ जमा अंग जमा ग जमा आ जमा र जमा उ, सात वर्ण। विद्यार्थी, व जमा ई जमा द जमा य जमा आ जमा र जमा थ जमा ई, आठ वर्ण। वैज्ञानिक, व जमा ए जमा ज जमा य जमा आ जमा न जमा ई जमा क जमा अ, नौ वर्ण। ऊपर दिए गए शब्द भिन्न भिन्न ध्वनियों के समूह हैं। ये ध्वनियां इतनी छोटी हैं कि इनके और अधिक टुकड़े नहीं कर सकते। इन ध्वनियों के लिखित रूप को ही वर्ण कहते हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं, ध्वनि की वह छोटी से छोटी इकाई जिसके टुकड़े नहीं किए जा सकते वर्ण कहलाती है। वर्णमाला, अल्फाबेट। वर्णों के व्यवस्थित एवं क्रमबद्ध समूह को वर्णमाला कहते हैं। वर्ण के भेद, काइंड्स ऑफ लेटर। हिंदी भाषा में वर्णों के दो मुख्य भेद हैं, स्वर और व्यंजन। एक, स्वर। जिन वर्णों का उच्चारण किसी अन्य ध्वनि के बिना किया जाता है और हवा बिना किसी रुकावट के मुख से बाहर निकल जाती है, वे वर्ण स्वर कहलाते हैं। ये ग्यारह हैं, जैसे अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ। स्वर के भेद। स्वर भेद के तीन मुख्य आधार हैं। क, उच्चारण में लगने वाले समय मात्रा का आधार। ख, उच्चारण का आधार। ग, उच्चारण स्थान का आधार। घ, प्रयत्न का आधार। क, समय के आधार पर स्वर भेद। उच्चारण में लगने वाले समय के आधार पर स्वर तीन प्रकार के होते हैं। एक, ह्रस्व स्वर। दो, दीर्घ स्वर। तीन, प्लुत स्वर। एक, ह्रस्व स्वर। जिन स्वरों के उच्चारण में केवल एक मात्रा का समय लगता है उन्हें ह्रस्व स्वर कहते हैं। ह्रस्व स्वर चार हैं, अ, ई, उ, री। दो, दीर्घ स्वर। जिन स्वरों के उच्चारण में ह्रस्व स्वरों से दुगना समय लगता है उन्हें दीर्घ स्वर कहते हैं। दीर्घ स्वर सात हैं, आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ, औ, आगत स्वर औ भी दीर्घ स्वरों में आता है। तीन, प्लुत स्वर। प्लुत स्वर के उच्चारण में ह्रस्व स्वर से तीन गुना या उससे भी अधिक समय लगता है। इस स्वर को दर्शाने के लिए इसके बाद तीन की संख्या लिखते हैं, जैसे ओम आदि। इसका प्रयोग किसी को पुकारते समय भी किया जाता है। ऐसे स्थानों पर इसको दर्शाने के लिए इस चिन्ह का प्रयोग किया जाने लगा है, जैसे ओ, हरी, सुनो आदि। ख, उच्चारण के आधार पर स्वर भेद। उच्चारण के आधार पर भी स्वरों के दो भेद होते हैं। एक, निर्नुनासिक स्वर। दो, अनुनासिक स्वर। एक, निर्नुनासिक स्वर। जब स्वरों का उच्चारण केवल मुख से होता है, तब उन्हें निर्नुनासिक स्वर कहते हैं, जैसे अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ए, ऐ, ओ, औ। दो, अनुनासिक स्वर। जब स्वरों का उच्चारण मुख व नाक दोनों से होता है, तब उन्हें अनुनासिक स्वर कहते हैं, जैसे अ, आ, ई, ई, उ, ऊ, ए, ऐ, ओ, औ। इन स्वरों को लिखने के लिए इन पर अनुनासिकता का चिन्ह चंद्र बिंदु लगाया जाता है। लेकिन यदि मात्रा शिरोरेखा के ऊपर लगती है तो चंद्र बिंदु को बिंदु के रूप में ही लिखा जाता है, जैसे मैं, हैं, नहीं, गोंद आदि। अनुनासिक स्वर शब्द के प्रारंभ, मध्य और अंत सभी स्थितियों में आ सकते हैं, जैसे आंधी, चांद, कहूंगा, पहुंच, नदियां, यहाँ वहां आदि। प्रमुख उच्चारण स्थान। श्वास जाने का स्वाभाविक मार्ग, ओष्ठ, दांत, तालु, मूर्धा, तालु, कंठ, नासिका विवर। ग, उच्चारण स्थान के आधार पर स्वरभेद। किसी वर्ण के उच्चारण में जिस अंग का मुख्य योगदान होता है, उसे उस वर्ण का उच्चारण स्थान कहते हैं। इन उच्चारण स्थानों के आधार पर स्वरों के निम्नलिखित भेद होते हैं। एक, कंठ्य। जिन वर्णों का उच्चारण कंठ से होता है, उन्हें कंठ्य कहते हैं। अ, आ, कंठ्य स्वर हैं। दो, तालव्य। जिन वर्णों का उच्चारण तालु से होता है, उन्हें तालव्य कहते हैं। ई, ई तालव्य स्वर हैं। तीन, मूर्धन्य। जिन वर्णों का उच्चारण मूर्धा से होता है, उन्हें मूर्धन्य कहते हैं। री मूर्धन्य स्वर है।
चार, ओष्ठ्य। जिन वर्णों का उच्चारण ओष्ठ से होता है, उन्हें ओष्ठ्य कहते हैं। उ उ, ओष्ठ्य स्वर हैं। पाँच, कंठ तालव्य। जिन वर्णों का उच्चारण कंठ और तालु से होता है, उन्हें कंठ तालव्य कहते हैं। ए, ऐ कंठ तालव्य स्वर हैं। छह, कंठौष्ठ्य। जिन वर्णों का उच्चारण कंठ और ओष्ठ से होता है, उन्हें कंठौष्ठ्य कहते हैं। ओ, औ कंठौष्ठ्य स्वर हैं। घ, प्रयत्न के आधार पर स्वरों का वर्गीकरण। वर्णों का उच्चारण करने में बोलने वाले को जो चेष्टा, प्रयत्न करनी पड़ती है, उसे प्रयत्न कहते हैं। प्रयत्न के आधार पर स्वरों के निम्नलिखित मुख्य भेद होते हैं। एक, घोष स्वर। सभी स्वरों के उच्चारण में स्वर तंत्रियों में कंपन, नाद अथवा घोष होता है, इसलिए सभी भाषाओं के सभी स्वर घोष होते हैं। दो, विवृत। जब उच्चारण में मुंह खुला होता है और संपूर्ण वायु मार्ग एक विवर, सुरंग के रूप में होता है, तो इस प्रयत्न को विवृत कहते हैं। सभी स्वर विवृत होते हैं। मात्रा, साइंस ऑफ वॉवल्स। स्वरों को जब व्यंजन के साथ मिलाकर लिखा जाता है तो उनका स्वरूप बदल जाता है। स्वरों के इस बदले हुए रूप को ही मात्रा कहते हैं। हिंदी भाषा में निम्नलिखित स्वरों की मात्राएं होती हैं, जिन्हें व्यंजनों के साथ मिलाकर प्रयोग किया जाता है। क्रम, स्वर, मात्रा, मात्रा का प्रयोग, उदाहरण। एक, अ। अ की कोई मात्रा नहीं होती। क, कल, मल, जल, नल। दो, आ। आ की मात्रा। का, काल, गाल, दाल, दादा। तीन, ई। ई की मात्रा। की, किन, गिन, गिर, तिल। चार, ई। ई की मात्रा। की, कील, कीट, नील, मील। पाँच, उ। उ की मात्रा। कु, कुल, गुल, पुल, कुमकुम। छह, ऊ। ऊ की मात्रा। कु, कूल, भूल, जून, फूल। सात, री। री की मात्रा। क्री, कृषि, कृति, वृक्ष, दृश्य।
आठ, ए ए की मात्रा, के, केला, मेला, ठेला, पेड़ा। नौ, ऐ ऐ की मात्रा, कै, कैसा, मैला, गया, मया। दस, ओ ओ की मात्रा, को, घोड़ा, मोड़ा, तोड़ा। ग्यारह, औ औ की मात्रा, कौ, कौवा, रौनक, दौलत, मौसा। याद रखिए, अवर्ण की कोई मात्रा नहीं होती है। यह व्यंजन के साथ उसके सामान्य रूप में जुड़ा रहता है। इसके मेल के बिना व्यंजन का उच्चारण नहीं किया जा सकता। जैसे क जमा अ बना क, च जमा अ बना च, प जमा अ बना प, ट जमा अ बना ट, स जमा अ बना स। अयोगवाह। हिंदी वर्णमाला में स्वरों के बाद दो वर्ण और भी होते हैं, अंग और अह। इनका उच्चारण आकार आदि की सहायता से होता है, इसलिए इन्हें अयोगवाह कहते हैं। अनुस्वार। जिस ध्वनि के उच्चारण में वायु केवल नाक से बाहर आती है, उसे अनुस्वार कहते हैं। इसको लिखते समय वर्ण के ऊपर बिंदु लगाते हैं, जैसे रंग, भंग, अंग आदि। विसर्ग। इसका प्रयोग स्वतंत्र रूप से कहीं नहीं होता। इसका उच्चारण आधे ह के समान होता है। इसे विसर्ग चिन्ह द्वारा दर्शाया जाता है। इसका प्रयोग सबसे अधिक संस्कृत भाषा में होता है, जैसे प्रातः, प्रायः, अतः, पुनः आदि। अनुनासिक। जिन स्वर वर्णों के उच्चारण में वायु नाक और मुंह दोनों से एक साथ बाहर आती है, उन्हें अनुनासिक कहते हैं। इन्हें लिखते समय वर्ण के ऊपर चंद्रबिंदु लगाते हैं, जैसे भांग, आंख, पांच आदि। दो, व्यंजन। वे वर्ण जिनका उच्चारण करते समय वायु जीभ, तालु तथा कंठ आदि मुख के विभिन्न अंगों से टकराकर बाहर निकलती है, अर्थात मुख से निकलने वाली वायु में अवरोध उत्पन्न होता है, उन्हें व्यंजन कहते हैं। व्यंजनों को बोलते समय स्वरों की सहायता लेनी पड़ती है, क्योंकि व्यंजनों की ध्वनियां स्वतंत्र नहीं होती हैं। इनकी संख्या क से लेकर ह तक तैंतीस है।
व्यंजन के भेद। व्यंजन के भेद कई आधारों पर किए जाते हैं। एक, स्पर्श के आधार पर। इस आधार पर व्यंजनों के निम्नलिखित भेद होते हैं। क, स्पर्श व्यंजन। जिन व्यंजनों को बोलते समय जीभ मुख से कंठ, ओष्ठ, मूर्धा, दांत, तालु आदि भागों को स्पर्श करती है, वे स्पर्श व्यंजन कहलाते हैं। स्पर्श व्यंजनों के अंतर्गत निम्नलिखित 25 वर्ण आते हैं, जिन्हें पाँच वर्गों में विभाजित किया गया है। स्पर्श व्यंजन क वर्ग, क, ख, ग, घ, अंग। च वर्ग, च, छ, ज, झ, ञ। ट वर्ग, ट, ठ, ड, ढ, ण। त वर्ग, त, थ, द, ध, न। प वर्ग, प, फ, ब, भ, म। ख अंतःस्थ व्यंजन। जिन व्यंजनों के उच्चारण में जीभ मुँह के विभिन्न भागों को पूरी तरह स्पर्श नहीं करती, उन्हें अंतःस्थ व्यंजन कहते हैं। य, र, ल और व चार अंतःस्थ व्यंजन हैं। इनका उच्चारण जीभ, तालु, दांत और ओठों के स्पर्श से होता है। इन्हें अर्धस्वर भी कहते हैं। ग, ऊष्म व्यंजन। जिन व्यंजनों के उच्चारण में वायु मुख में रगड़ खाकर ऊष्मा उत्पन्न करती है, उन्हें ऊष्म व्यंजन कहते हैं। श श, स तथा ह चार ऊष्म व्यंजन हैं। इन्हें संघर्षी व्यंजन भी कहते हैं। घ, उत्क्षिप्त व्यंजन। ये वे व्यंजन हैं जो स्पर्श व्यंजन में ही समाहित रहते हैं। उत्क्षिप्त व्यंजन ड़ तथा ढ़ दो हैं। ये ड तथा ढ के विकसित रूप हैं। ये किसी शब्द के प्रारंभ में नहीं आते, बल्कि बीच में या अंत में आते हैं, जैसे ड़, बड़ा, घड़ा, सड़क, भड़क आदि। ढ़, गढ़, पढ़, पढ़ाई, चढ़ाई आदि। उपर्युक्त व्यंजनों के अतिरिक्त हिंदी वर्णमाला में कुछ अन्य व्यंजन भी होते हैं। संयुक्त व्यंजन। जो व्यंजन दो भिन्न व्यंजनों के योग से बनते हैं, उन्हें संयुक्त व्यंजन कहते हैं। हिंदी वर्णमाला में चार संयुक्त व्यंजन हैं। क्ष, क जमा श, कक्षा, रक्षा, अक्षय। ज्ञ, ज जमा य, ज्ञान, यज्ञ। त्र, त जमा र, छात्र, पत्र, मित्र। श्र, श जमा र, श्री, श्रवण, श्रम। आगत व्यंजन। जो व्यंजन ध्वनियाँ अन्य भाषाओं से हिंदी में आई हैं, उन्हें आगत व्यंजन कहते हैं, जैसे ज, फ। ये अरबी फारसी की ध्वनियाँ हैं। द्वित्व व्यंजन। जब एक जैसे दो व्यंजन आपस में मिलते हैं तो उन्हें द्वित्व व्यंजन कहते हैं, जैसे त त जमा त, कुत्ता, पत्ता, भत्ता, द द जमा द, रद्दी, भद्दी, क क जमा क, चक्की, मक्का, न न जमा न, अन्न, पन्ना, मुन्ना। याद रखिए, क वर्ग आदि पाँचों वर्गों, क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग के दूसरे और चौथे वर्णों का द्वित्व नहीं होता, केवल संयोग होता है, जैसे क जमा ख ख, अक्खड़, मक्खन, च जमा छ छ, मच्छर, इच्छा, त जमा थ थ, पत्थर, कत्था, ट जमा ठ ठ, पट्ठा, लट्ठा। दो, उच्चारण स्थान के आधार पर व्यंजनों का वर्गीकरण। उच्चारण स्थान के आधार पर व्यंजनों के निम्नलिखित भेद होते हैं। एक, कंठ्य। जिन वर्णों का उच्चारण कंठ से होता है, उन्हें कंठ्य कहते हैं। क, ख, ग, घ, अंग, ह और विसर्ग कंठ्य व्यंजन हैं। दो, तालव्य। जिन वर्णों का उच्चारण तालु से होता है, उन्हें तालव्य कहते हैं। च, छ, ज, झ, ञ, य, श तालव्य व्यंजन है। तीन, मूर्धन्य। जिन वर्णों का उच्चारण मूर्धा से होता है, उन्हें मूर्धन्य कहते हैं। ट, ठ, ड, ढ, न, र, श मूर्धन्य व्यंजन है। चार, दंत्य। जिन वर्णों का उच्चारण दांतों से होता है, उन्हें दंत्य कहते हैं। त, थ, द, ध, न, ल, स दंत्य व्यंजन है। पाँच, ओष्ठ्य। जिन वर्णों का उच्चारण ओष्ठ से होता है, उन्हें ओष्ठ्य कहते हैं। प, फ, ब, भ, म ओष्ठ्य व्यंजन है। छह, नासिक्य। जिन वर्णों का उच्चारण नासिका से होता है, उन्हें नासिक्य कहते हैं। अंग, य, ण, न, म नासिक्य व्यंजन है। सात, दंतौष्ठ्य।
जिन वर्णों का उच्चारण दांत और ओष्ठ से होता है, उन्हें दंतौष्ठ्य कहते हैं। वह दंतौष्ठ्य व्यंजन है। तीन, प्रयत्न के आधार पर व्यंजनों का वर्गीकरण। व्यंजनों में प्रयत्न तीन रूपों में होता है। स्वर तंत्रियों में कंपन, श्वास की मात्रा, श्वास का अवरोध। इन तीनों आधारों पर व्यंजनों का वर्गीकरण इस प्रकार है। पहला, स्वर तंत्रियों के कंपन के आधार पर व्यंजनों के भेद। स्वर तंत्रियों के कंपन के आधार पर व्यंजनों के दो भेद होते हैं, घोष और अघोष। अ, घोष। जिन व्यंजन वर्णों के उच्चारण में स्वरतंत्रियों में कंपन होता है, अर्थात नाद उत्पन्न होता है, उनको घोष व्यंजन कहते हैं। सभी वर्गों के तीसरे, चौथे और पांचवें व्यंजन तथा य, र, ल, व, ह व्यंजन घोष होते हैं। ब, अघोष। जिन व्यंजन वर्णों के उच्चारण में स्वरतंत्री में कंपन नहीं होता, उन्हें अघोष व्यंजन कहते हैं। सभी वर्गों के पहले और दूसरे तथा श, श और स व्यंजन अघोष होते हैं। दो, श्वास की मात्रा के आधार पर व्यंजनों के भेद। श्वास की मात्रा के आधार पर व्यंजन के दो भेद होते हैं, अल्पप्राण तथा महाप्राण। अ, अल्पप्राण व्यंजन। जिन व्यंजनों के उच्चारण में श्वास वायु कम मात्रा में बाहर निकलती है, उन्हें अल्पप्राण व्यंजन कहते हैं। वर्गों के पहले, तीसरे और पांचवें व्यंजन तथा य, र, ल, व अल्प प्राण होते हैं। ब, महाप्राण व्यंजन। जिन व्यंजनों के उच्चारण में श्वास वायु अधिक मात्रा में बाहर निकलती है, उन्हें महाप्राण व्यंजन कहते हैं। वर्गों के दूसरे और चौथे तथा ह, श, श, स व्यंजन महाप्राण होते हैं। तीसरा, श्वास के अवरोध के आधार पर व्यंजनों के भेद। वर्णों का उच्चारण करते समय श्वास वायु में कहाँ और कैसे अवरोध उत्पन्न होता है, इस आधार पर व्यंजनों के निम्नलिखित भेद होते हैं। अ, स्पर्शी, क, ख, ग, घ, ट, ठ, ड, ढ, त, थ, द, ध, प, फ, ब, भ, क, ब, संघर्षी, स, श, श, ह, ख, ज, फ, स स्पर्श संघर्षी, च, छ, ज, छ, द नासिक्य, अं, य, ण, न, म, य पार्श्विक, ल, र उत्क्षिप्त, ड़, ढ़, ल प्रकंपित, र, व अर्धस्वर, य, व। र का प्रयोग। यूज ऑफ र। र वर्ण के प्रयोग की स्थिति सबसे भिन्न है। इसका प्रयोग कभी तो वर्ण के ऊपर और कभी वर्ण के नीचे होता है। इसका प्रयोग इस प्रकार से होता है। एक, यदि आधे व्यंजन के बाद र जुड़ता है तो यह उसके नीचे प्रयुक्त होता है। इसे पदेन कहते हैं, जैसे प जमा र, प्र, प्रथम, प्रकाश, प्राप्त। ग जमा र, ग्र, ग्रह, ग्रीवा, ग्रहण। दो, ट, ठ, ड और ढ के साथ र इस रूप में वर्ण के नीचे जोड़ दिया जाता है, जैसे ट जमा र, ट्र, राष्ट्र, ट्रक। ड जमा र, ड्र, ड्रम, ड्राम। तीन, जब र के साथ कोई स्वर नहीं होता तो यह अगले वर्ण के ऊपर लिखा जाता है। र के इस रूप को रेफ कहते हैं, जैसे र जमा म, कर्म, धर्म, चर्म, मर्म। र जमा ण, वर्ण, पर्ण। चार, ह में र मिलने पर इसका रूप पाई वाले वर्णों की भांति हो जाता है, जैसे ह्रस्व, ह्रास आदि। पांच, स में र मिलाने पर इसका रूप इस प्रकार हो जाता है। स जमा र, स्र, स्रोत, सहस्र। याद रखिए, ध्य तथा ध के रूप में समानता के कारण होने वाली अशुद्धियों को दूर करने हेतु ध्य के द्य रूप का प्रयोग किया जाता है, जैसे विद्या, विधार्थी अशुद्ध, विद्यार्थी शुद्ध, विधालय अशुद्ध, विद्यालय शुद्ध। वर्ण विच्छेद, सेपरेशन ऑफ लेटर्स। किसी शब्द में प्रयुक्त वर्णों को अलग-अलग करने की विधि को वर्ण विच्छेद कहते हैं, जैसे जल, ज जमा अ जमा ल जमा अ, कमल, क जमा अ जमा म जमा अ जमा ल जमा अ, उत्पन्न, उ जमा त जमा प जमा अ जमा न जमा न जमा अ, याद रखिए, जिन व्यंजनों में कोई मात्रा नहीं जुड़ी होती, उनमें अ की ध्वनि मिली होती है। हिंदी वर्तनी के प्रमुख नियम। एक, हिंदी में कुछ शब्दों के दो दो रूप प्रचलित और मान्य हैं। गर्मी गर्मी, बर्फ बर्फ, सर्दी सर्दी, दुकान दुकान, बिल्कुल बिल्कुल, दोबारा दोबारा, यानी यानी, बर्तन बर्तन, पड़ोस पड़ोस आदि। दो, हिंदी में कुछ तत्सम शब्दों के दो रूप प्रचलित हैं, जैसे कर्ता कर्ता, कर्तव्य कर्तव्य, महत्व महत्व। सरलीकरण के लिए हिंदी में पहला रूप ही रखा गया है। तीन, द्वंद्व समास में पदों के बीच योजक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है, जैसे रात दिन, माता पिता, हंसी मजाक, रोना धोना, पढ़ना लिखना आदि। चार, सा से पूर्व योजक का प्रयोग किया जाता है, जैसे तुम सा, काला सा आदि। पांच, तत्पुरुष समास में सामान्यतः योजक का प्रयोग करने की आवश्यकता नहीं होती, जैसे गंगाजल, ग्रामवासी, रामराज्य आदि। छह, अनुस्वार तथा अनुनासिक के भेद का ध्यान रखना चाहिए, अन्यथा हंस हंस, चंदा, चांद जैसे शब्दों का अंतर स्पष्ट नहीं हो सकेगा। सात, जिन स्थलों पर य और ई अथवा ए का प्रयोग विकल्प के रूप में होता है, वहां केवल स्वर रूपों का ही प्रयोग होना चाहिए, जैसे नई नई, उठाए उठाए, चाहिए चाहिए। इनमें क्रमशः नई, उठाए तथा चाहिए रूप ही मान्य हैं। आठ, संज्ञा शब्दों के साथ कारक के विभक्ति चिन्हों को अलग लिखना चाहिए और सर्वनाम में साथ जोड़कर, जैसे राम का, उसका आदि। यदि किसी सर्वनाम में दो विभक्ति चिन्ह हैं तो पहले को सर्वनाम के साथ लिखना चाहिए तथा दूसरे को अलग, जैसे उसके लिए। बलाघात, एम्फसाइजिंग। निम्नलिखित शब्दों का उच्चारण कीजिए। राम, मटर, सरकार। इनके उच्चारण से स्पष्ट है कि किसी भी शब्द के सभी अक्षर समान बल से नहीं बोले जाते। किसी अक्षर पर कम बल दिया जाता है तो किसी पर अधिक। ऊपर लिखे शब्दों में रंगीन अक्षरों पर अधिक बल दिया गया है। बोलते समय किसी अक्षर या शब्द पर जो बल दिया जाता है उसे बलाघात कहते हैं।
बलाघात दो प्रकार का होता है। एक, शब्द बलाघात। दो, वाक्य बलाघात। एक, शब्द बलाघात। शब्द बोलते समय जब उसके किसी अक्षर पर बल दिया जाता है तो उसे शब्द बलाघात कहते हैं। जैसे दुकान में दू पर और लिखवाना में वा पर बलाघात है। दो, वाक्य बलाघात। जब वाक्य में किसी विशेष शब्द के उच्चारण पर जोर दिया जाता है तो उसे वाक्य बलाघात कहते हैं। जैसे उसने राम को घोड़ा दिया। यदि इसको सामान्य रूप से पढ़ें तो वाक्य अत्यंत साधारण है, परंतु अब इस वाक्य के रंगीन शब्दों पर बारी-बारी से जोर देकर उच्चारण कीजिए। उसने राम को घोड़ा दिया। उसने दिया, किसी अन्य ने नहीं। उसने राम को घोड़ा दिया। राम को दिया, किसी दूसरे को नहीं। उसने राम को घोड़ा दिया। घोड़ा दिया, कुछ और नहीं। आपने देखा कि विभिन्न शब्दों पर जोर देने से वाक्य का अर्थ बदल जाता है। संगम, जंक्शन। उच्चारण करते समय यह भी ध्यान रखना होता है कि विभिन्न पदों की क्या सीमाएं हैं। इसी को संगम कहते हैं। संगम से ही निश्चित होता है कि किन शब्दों को एक प्रवाह में एक साथ पढ़ना है तथा किनके बीच में हल्का सा विराम लाना है। इसी विराम का नाम संगम है। दिए गए उदाहरणों पर ध्यान दीजिए तथा दोनों प्रकार के वाक्यों का अंतर समझिए। क, ख। आओ उससे मिलाते हैं। आओ हम तुम्हें उससे मिलाते हैं। अरे अब तो बाहर निकला। वह बहुत देर में घर से निकला। चारों ओर घास उगाई है। मैंने चारों ओर घास उगाई है। तुम्हारे मन का भाव मैं नहीं समझ पाया। मेरी माला का मन का खो गया। उच्चारण तथा वर्तनी, प्रोनाउंसिएशन एंड स्पेलिंग। भाषा ज्ञान के अभाव में कभी-कभी हम अनेक त्रुटियां कर जाते हैं। ये त्रुटियां बार-बार करते रहने पर स्थायी हो जाती हैं और हम उनके शुद्ध अशुद्ध के अंतर नहीं जान पाते। हम जो कुछ मुंह से बोलते हैं वही लिखते हैं और जो लिखते हैं वही बोलते हैं। अशुद्ध बोलने और लिखने के कारण वाक्य के अर्थ बदल जाते हैं। ध्वनि उच्चारण की अशुद्धियां प्रायः लापरवाही के कारण होती हैं। उच्चारण संबंधी अशुद्धियों को पढ़िए और समझिए। मात्रा तथा उच्चारण के कारण अशुद्धियां। अशुद्ध, शुद्ध, गहाक, गाहक, निरोग, नीरोग, ज्ञान ज्ञान, आजकाल, आजकल, दृष्टि दृष्टि, बीमारी बीमारी, ऋषि ऋषि, आभार आभार, व्यंजन संबंधी अशुद्धियाँ, अशुद्ध, शुद्ध, दबाब दबाब, घबराहट घबराहट, चिन्ह चिन्ह, घनिष्ठ घनिष्ठ, परमात्मा परमात्मा, आदरणीय आदरणीय, संस्करण संस्करण, किरण किरण, कृपान कृपाण, स्वर्ग स्वर्ग, चरण चरण, प्रणाम प्रणाम, नर्क नरक, भ्रमण भ्रमण। आओ दोहराएँ। ध्वनि की वह छोटी से छोटी इकाई जिसके टुकड़े नहीं किए जा सकते वर्ण कहलाती है। वर्णों के लिखे गए व्यवस्थित एवं क्रमबद्ध समूह को वर्णमाला कहते हैं। व्यंजनों के साथ स्वरों के बदले हुए रूप को मात्रा कहते हैं। अस्वर की कोई मात्रा नहीं होती है, यह व्यंजन में पहले से जुड़ा होता है। अंग तथा अह को अयोगवाह कहते हैं।